अगर आप भी CS rank में काफी सारे मैचेस हारे हैं जिसकी वजह से आपका ठीक से रैंक पुश नहीं हो पा रहा है, आप ग्रैंड मास्टर या फिर मास्टर नहीं पहुंच पा रहे हैं, तो आप जरूर से इन सभी मिस्टेक्स को कर रहे होंगे जिसे मैं आपको इस वीडियो में पूरी डिटेल में बताने वाला हूं। एंड जब आप इन सभी मिस्टेक्स को नहीं करेंगे ना तो आप काफी आसानी से रैंक पुश कर पाएंगे। एंड यार वीडियो शुरू करने से पहले मैं केएस गेमर प्रांशु एंड जिन जिन लोगों ने इस कम्युनिटी पोस्ट में कमेंट किया था उन्हें मैं पर्सनली थैंक यू कहना चाहता हूँ। अब बिना कोई देर के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जो सबसे पहला मिस्टेक है वो ये है कि हम अक्सर सभी राउंड्स में ना सेम स्ट्रेटेजी का यूज करते हैं। अगर हम पहले राउंड में रश करते हैं तो उसके आगे दो तीन राउंड्स में भी हम रश ही करते रहते हैं, या फिर अगर हम फ्लैंक करते हैं तो हम हमेशा फ्लैंक करने का ही सोचते हैं। एंड जब हम होल्ड करके खेलते हैं तो अक्सर हम लोग सभी राउंड्स होल्ड करके ही खेलते हैं। तो इस मिस्टेक को ना आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। अगर आप लगातार सभी राउंड्स में सेम स्ट्रेटेजी का यूज करोगे तो एनिमी को आपका स्ट्रेटेजी पता चल जाएगा। एंड जब एनिमीज को आपका स्ट्रेटेजी पता चल जाएगा ना तो पहले से ही रेडी रहेंगे एंड आपको काफी आसानी से हरा देंगे। जैसे कि यहाँ पे देखो एनिमी इस राउंड में लेफ्ट साइड से रश करती है जिसे मैं काफी आसानी से खत्म कर देता हूँ। अब इसके बाद अगले राउंड में भी एनिमी मेरी लेफ्ट साइड से ही रश करते हैं तो यहाँ पे मैं पहले से ही रेडी रहता हूँ तो उन्हें मैं काफी आसानी से खत्म कर देता हूँ। तो इसीलिए अगर आप एक राउंड में लेफ्ट साइड से रश करें तो आपको अगले राउंड में राइट साइड से रश करना है या फिर होल्ड करना है, या फिर आपको कोई अलग स्ट्रेटेजी का यूज करना है जिससे कि आप काफी आसानी से राउंड जीत जाओगे। अब सेकंड मिस्टेक में देखो जब भी हमारे सामने खासकर वन we one का सिचुएशन होता है ना तो अगर हम एनिमीज को डैमेज कर देते हैं तो हम इमीडिएटली ग्लूआ लगा के उनके ऊपर रश करने चले जाते हैं, जिसके बाद कभी कभी हम एनिमीज को फिनिश कर देते हैं बट बहुत बार ना वो भी हमें मार देते हैं। तो इसका एक सिंपल सोल्यूशन मैं आपको बता देता हूँ। देखो जब भी आप सामने वाले एनिमी को डैमेज करते हैं ना तो आपको एनिमी के आगे बस ग्लू लगा देनी है, आपको ग्लूवाल के पास नहीं जाना है, आपको पीछे ही वेट करते रहना है किसी और भी कवर के पीछे। अब ऐसा करने से ना कई बार ना एनिमीज आपके ग्लूवाल के पास आके ना आपके ऊपर रश करने का ट्राई करेंगे, तो इस मौके का फायदा उठा के आप पीछे से ही एनिमी को इस तरह से फिनिश कर सकते हो। थर्ड मिस्टेक में मैं आपको तीन ऐसे राउंड्स बताता हूँ जहां पर आप गलत जगह पे फाइट लेते हो। सबसे पहला रश राउंड में ना आपको सीधे सीढ़ी के ऊपर जाने के बजाय ना आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड से रोटेशन लेना है। अगर आपके पास तात्सुयो कैरेक्टर होता है ना तो आपको जल्दी से एक दो बार तात्सुयो का स्किल यूज करके इधर आ जाना है। फिर जब आप पहले ही इधर आ जाओगे तो अगर बाद में कोई भी एनिमी आएगा ना यहाँ पे तो आप काफी आसानी से उन्हें खत्म कर सकते हो। अब इसके बाद म्यूजियम वाले राउंड में भी ना आपको सीधा अंदर जाके ऊपर के साइड फाइट नहीं लेनी है, यहाँ पे भी ना हम काफी बार मर जाते हैं फाइट लेते टाइम। तो इधर भी आपको लेफ्ट या राइट साइड से पूरा रोटेशन लेके एनिमी के दरवाजे से अंदर जाना है, फिर आप उन्हें काफी आसानी से फ्लैंक करके खत्म कर सकते हो। अब इसके बाद क्लॉक टावर वाले राउंड में अगर आप जल्दी से घर के ऊपर जाने का सोच रहे हो तो आपको पहले ही एनर्जाइजर बाय कर लेना है। एनर्जाइजर की वजह से ना आपका मूवमेंट स्पीड और भी ज्यादा फास्ट हो जाएगा। फिर आपको ना यहाँ पे पूरा सीधे जाने की बजाय थोड़ा लेफ्ट साइड में दूसरे विंडो से अंदर जाना है। फिर इसके बाद आप काफी आसानी से बिना कोई रिस्क लिए ऊपर जा सकते हो। अब फोर्थ मिस्टेक में देखो जब भी एनिमीज क्लू कैरेक्टर लेकर आते हैं ना तो वहां पर कई बार ना हम अकेले ही रश करने या फिर फ्लैंक करने चले जाते हैं। तो ये गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। जब एनिमीज के पास क्लू कैरेक्टर होगा ना तो उन्हें आपका लोकेशन पहले ही पता चल जाएगा। तो अगर उन्हें पता चल जाएगा कि आप उनपे अकेले रश करने जा रहे हैं तो वो काफी आसानी से आपको फिनिश कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखो मेरे क्लू में कितना क्लियरली दिख रहा है कि एनिमी लेफ्ट साइड से रोटेशन लेने का ट्राई कर रहा है। तो यहाँ पे मैं पहले ही कवर के पास आ गया एंड वो जैसे ही आ गया है ना मैंने कितनी आसानी से उसे खत्म कर दिया। इसके सोल्यूशन में मैं आपको ये बताता हूँ कि अगर आपको रश करना ही है ना तो आपको स्टार्टिंग में ना थोड़ी देर क्राउच करके या फिर लेट जाना है, इससे क्लू में आपका लोकेशन पता नहीं चलेगा। फिर जैसे ही आठ दस सेकंड के बाद क्लू का स्कैनिंग टाइम खत्म हो जाता है ना तो आप उन पे रश कर सकते हो। और फिफ्थ मिस्टेक को ना आप में से लगभग नाइन्टी लोग करते ही करते हैं। देखो, जब भी हम किसी भी एनिमी पे ग्रेनेड कर रहे होते हैं ना तो वो एनिमी ना जैसे ही ग्रेनेड का साउंड सुनता है ना तो वो वहाँ से भाग जाता है। बट बहुत लोग इस चीज को ध्यान में नहीं रखते एंड वो ग्रेनेड को सीधा वहीं पे फेंक देते हैं जहाँ पे वो एनिमी पहले था। फिर वहां पे वो ग्रेनेड वेस्ट हो जाता है एंड उस एनिमी को थोड़ा भी डैमेज नहीं पड़ता है। तो किसी भी एनिमी को ग्रेनेड से नॉक करने के लिए आपको उस एनिमी का मूवमेंट ऑब्जर्व करते रहना है कि किस साइड वो एनिमी जा रहा है। फिर जिस भी डायरेक्शन में वो एनिमी जा रहा है ना, आपको उसी डायरेक्शन में पूरा अच्छी तरह से प्रेडिक्ट करके उसके आगे ग्रेनेड को फेंक देना है। फिर वो एनिमी काफी आसानी से नॉक हो जाएगा। एंड अगर कोई एनिमी सीधा आपके ऊपर रश करने के लिए आ रहा है ना, तो ऐसे टाइम पे ना आपको ग्रेनेड को जल्दी से कुक करके आपके सामने जो भी कवर होता है ना उस पर फेंक देना है एंड आपको आगे की साइड भाग जाना है। फिर वो एनिमी आपके ट्रैप में फंस के काफी आसानी से नॉक हो जाएगा। अब अगले मिस्टेक के लिए मैं मेंशन करना चाहता हूँ खुश गेमर को। देखो, जब भी हम एक दो राउंड जीत जाते हैं ना, तो उसके अगले राउंड में ना हम कोई ऐसा गन परचेस कर लेते हैं जिसे हमें चलाना ही नहीं आता है, जैसे कि एडब्ल्यूएम। बहुत बार मैंने नोटिस किया कि जिसे एडब्ल्यूएम ठीक से चलाना नहीं आता है वो भी एडब्ल्यूएम परचेस कर लेता है। एंड बहुत बार तो मैंने ये भी नोटिस किया कि जहां पे हमें शॉर्ट रेंज गन से फाइट लेनी चाहिए वहां पे लोग एडब्ल्यूएम या फिर एसकेएस जैसे गन्स का यूज करते हैं। फिर होता क्या है कि उनसे एक भी एनिमी नहीं मरता है एंड हम वो राउंड को हार जाते हैं। तो इस मिस्टेक को आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। देखो, सबसे पहले तो आपको उन्हीं गन्स को चलाना है जिन्हें आपको ठीक से चलाना आता है। एंड दूसरी बात, आपको गन्स राउंड के हिसाब से परचेस करनी है। जिस जिस राउंड में ज्यादा ओपन स्पेस होता है या फिर वहां पे कोई हाइट वाला जगह होता है, जैसे कि कटोलिस्टवा टिम्बर मिल एंड फैक्ट्री वाला राउंड हो गया, तो ऐसे राउंड्स में आप लॉन्ग रेंज की गन परचेस कर सकते हैं। एंड जो जो राउंड छोटे होते हैं वहां पे आप शॉर्ट रेंज की गन परचेस कर सकते हो, जैसे कि म्यूजियम हो गया, मिल हो गया या फिर क्लॉक। अब सेवंथ मिस्टेक में मैं मेंशन करना चाहता हूँ अतोब भाई को। देखो, जब भी हम लोग दो तीन मैच हारते हैं ना, तो उसके बाद हम लोग फ्रस्ट्रेट होकर अपने ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए कि अगले मैच हम जीत ही जाएंगे, हम और भी मैचेस खेलते जाते हैं, जिसके बाद हम ईगो को सेटिस्फाई करने के चक्कर में ना और भी ज्यादा लगातार मैचेस हार जाते हैं। जैसे कि इस चीज का मैं खुद का ही एग्जाम्पल आपको दे देता हूँ। यहाँ पे आप हिस्ट्री में देखो यार कि हमने लगातार कितने सारे मैचेस हारे हैं। स्टार्टिंग के दो तीन मैच हारने के बाद ना मेरा मन बिल्कुल भी नहीं कर रहा था खेलने को, बट फिर भी मैं अपने ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए कि अगला मैच हम जीतेंगे ही, मैं और भी मैचेस खेलता गया। एंड यहाँ पे रिजल्ट आपके सामने है कि हम यहाँ पे काफी सारे मैचेस हार गए। तो इस मिस्टेक को भी आपको बिल्कुल नहीं करनी है। अगर दो तीन मैचेस हार जाते हैं या फिर अगर आपका मन नहीं कर रहा खेलने को, तो आपको वहां पे कंटिन्यू नहीं करना है। आपको दस पंद्रह मिनट का ब्रेक ले लेना है। फिर जब फ्रेश माइंड से गेम खेलोगे ना तो आप काफी सारे मैचेस जीत जाओगे। अब इसी चीज से रिलेटेड मैं आपको एक और मिस्टेक बता देता हूँ। देखो, जब भी हम एक दो मैच बहुत बुरी तरह से हार जाते हैं ना, तो हम लोग ना अगले मैच के लिए अपोनेंट्स का स्किल कॉपी करके स्टार्ट कर देते हैं। जैसे कि अगर अपोनेंट में चार दिमित्री वाले आते हैं या फिर चार ओरियन वाले के हमें बहुत गंदी तरह से हरा देते हैं ना, तो अगले मैच में ना बहुत बार हम भी अपना स्किल चेंज कर लेते हैं, बट उसका फायदा होता नहीं है, हम अगला मैच भी हार जाते हैं। तो इस मिस्टेक को भी आपको नहीं करनी है। आपको अपना कैरेक्टर कॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंटली चेंज नहीं करना है। आपको जो भी कॉम्बिनेशन सबसे ज्यादा सूट करता है उसी से आपको गेम प्ले करना है। ऐसा तो नहीं होता है ना कि हम लगातार सभी मैचेस जीत जाते हैं। तो अगर आप एक दो मैच हार भी जाते हैं ना, तो आपको अपना कॉम्बिनेशन चेंज नहीं करनी है, आपको बस थोड़ा टाइम के लिए ब्रेक ले लेना है। देखिए यार, अगर आप भी ये चाहते हो कि मैं आपका भी नाम मेंशन करूँ अपनी वीडियो में, तो इसके लिए ना कमेंट सेक्शन में अगले वीडियो के लिए एक टॉपिक सजेस्ट कर देना, जिस कमेंट पे सबसे ज्यादा लाइक होंगे उसको मैं अगले वीडियो में मेंशन कर दूंगा। अब एट्थ मिस्टेक में जब भी हम किसी भी एनिमी को लॉन्ग रेंज से या फिर ग्रेनेड से नॉक करते हैं ना, तो हम डायरेक्ट अपने किल को कंफर्म करने के लिए चले जाते हैं बिना ये सोचे समझे कि वहाँ पे और भी कोई एनिमी हो सकता है। फिर होता क्या है कि अगर वहाँ पे और भी एनिमीज होते हैं ना तो हमें काफी आसानी से खत्म कर देते हैं, वहाँ पे हमें किल भी नहीं मिलता है एंड हम वहाँ पे मर भी जाते हैं। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है, अगर आप किसी भी एनिमी को नॉक करते हैं ना तो आपको हमेशा अपने किसी एक टीममेट को साथ लेके चलना है, जिससे कि अगर वहाँ पे और भी एनिमीज होंगे ना तो आपका टीममेट आपको काफी अच्छा खासा कवर दे देगा, फिर आप वहाँ पे काफी आसानी से उस एनिमी को खत्म कर दोगे। अब नाइन्थ मिस्टेक में मैंने नोटिस किया कि जो भी लोग खासकर ओरियन या फिर तात्सुया कैरेक्टर का यूज करते हैं ना, वो ज्यादातर ना अपने स्किल पे ही डिपेंडेंट होते हैं। अगर आप ठीक से नहीं समझ पाए तो मैं आपको पूरी डिटेल में बता देता हूँ। देखो मान के चलो मैं तात्सुया या फिर ओरियन कैरेक्टर का यूज कर रहा हूँ, तो जैसे ही मैं किसी भी एनिमी से फाइट लेने लगता हूँ ना तो वहां पे मैं ग्लूवाल लगाने के बजाय अपना स्किल यूज करता हूँ, जिसके चक्कर में ना मैं बहुत बार मरा हूँ। तो अगर अभी खासकर तात्सुया या फिर ओरियन का यूज करते हैं ना तो आपको अपने स्किल पे ही डिपेंडेंट नहीं रहनी है, आपको वहाँ पे ग्लोवाल्स का भी यूज करना है। अब हमारे जो टेंथ मिस्टेक है इसे ज्यादातर आप लोग random players के साथ खेलते टाइम करते हो। देखो जब भी आप random players के साथ खेलते हैं ना तो आपको उनके अकॉर्डिंग अपना गेम प्ले करना है। अगर वो रश करें तो आपको उन्हें सपोर्ट करने के लिए उनके साथ रश करना है, एंड अगर वो होल्ड करें तो आपको भी उनके साथ होल्ड करना है। आपको अपने हिसाब से नहीं खेलना है। अगर आप अपने हिसाब से खेलते हुए दो तीन एनिमी को नॉक करके खुद नॉक हो जाते हो ना तो वहां पर आपको सपोर्ट नहीं मिलेगा random players के द्वारा, जिससे कि आपका पूरा एफर्ट वेस्ट हो जाएगा। तो बेहतर यही है कि जैसा आपके random टीममेट्स खेलते हैं ना आपको उन्हीं के अकॉर्डिंग खेलनी है। अब यार मैं आपको जाते जाते दो और मिस्टेक्स बता देता हूँ। देखो जब भी हमारे राउंड में साइबर एयरड्रॉप गिरता है ना तो बहुत बार हम लोग साइबर एयरड्रॉप को नहीं लूटते हैं। साइबर एयरड्रॉप को ना आपको ज्यादा से ज्यादा लूटने का ट्राई करना है, क्योंकि इसकी वजह से ना आपको और भी ज्यादा बढ़िया लूट आइटम्स मिल जाते हैं, जैसे कि लेवल फोर का वेस्ट हो गया, ग्रोजा एक्स हो गया, एनर्जाइजर हो गया, जिससे कि ना आपको अगले राउंड में काफी ज्यादा एडवांटेज मिलता है। एंड एक और चीज, अगर आपका कोई टीममेट साइबर एयरड्रॉप को लूट रहा है ना तो आपको हमेशा उसे कवर देने के लिए रेडी रहना है, क्योंकि अक्सर ड्रॉप अपग्रेड करते टाइम ना वहाँ पे एनिमीज आ जाते हैं। तो आप अगर अपने टीममेट को कवर देते हो ना तो वहां पर आपको काफी आसानी से किल्स भी मिल जाएंगे एंड आपका ड्रॉप भी अपग्रेड हो जाएगा। अब लास्ट मिस्टेक को आप लोग अक्सर उस टाइम पे करते हैं जब आप कमबैक करके ना थ्री थ्री का स्कोर कर लेते हैं। कमबैक करने के बाद थ्री थ्री वाले राउंड में ना अक्सर हम लोग अकेले रश करने चले जाते हैं, जिसके बाद होता है क्या कि एनिमीज उस राउंड में होल्ड करते रहते हैं एंड वो जैसे आपको अकेले देखते हैं वो आपको काफी आसानी से खत्म कर देते हैं। तो मैच पॉइंट वाले राउंड में आपको ज्यादा से ज्यादा होल्ड करके ही खेलनी है, आपको अकेले नहीं फाइट लेनी है। तो यार यही था आज की वीडियो के लिए। अगर आपकी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे एक लाइक जरूर कर देना, अगर आप हमारे चैनल पे नहीं तो इसे सब्सक्राइब भी कर देना। एंड अगर मैंने किसी का नाम मेंशन नहीं किया तो सॉरी यार, बुरा मत मानना। तो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं एक और वीडियो में।